Hey guys, welcome to my YouTube channel. This is Gaurav Pandey and welcome to my very new video. और आज की वीडियो में हम TIFR के क्वेश्चंस करने वाले हैं। TIFR के बायोटेक के physics पोर्शन के हम क्वेश्चंस करेंगे। जी हाँ, आपका TIFR का जो एग्जाम होता है उसमें जो बायो का एग्जाम है, बायोटेक का जो एग्जाम है, उसमें आपका जो सेक्शन बी होता है वहाँ पर ये देख सकते हो आप physics के कुछ क्वेश्चन है, ठीक है। ये जो physics के क्वेश्चन है इन्हीं को हम आज सॉल्व करने वाले हैं। सेक्शन बी आपका रहता है TIFR के जो एग्जाम है उसमें, और इसमें टोटल आपके फिफ्टीन क्वेश्चन रहते हैं। थोड़ा सा अलग तरीके से हम करेंगे। अलग तरीके तरीके से मेरा ये मतलब है आ, कि आपके दिन काफ़ी कम बचे हुए हैं, तैयारी का काफ़ी कम समय है, तो मैंने कुछ टॉपिक्स जो है छाटे हुए हैं। मैंने लास्ट कुछ ईयर के question papers, four to five years के मैंने क्वेश्चन पेपर्स लिए, वहाँ पर से मैंने सबको एनालाइज किया कि कौन सा टॉपिक सबसे ज़्यादा पूछा जा रहा है, जो मोस्ट फ्रीक्वेंट टॉपिक्स थे उनसे मैंने क्वेश्चंस उठाए हैं और उन्हीं क्वेश्चंस को हम यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, बने रहिए इस वीडियो में, और इसमें हम इन्हीं क्वेश्चंस को सबको सॉल्व करेंगे। और उसके अलावा मैं उन टॉपिक्स के बारे में बताऊंगा, उन कॉन्सेप्ट्स के बारे में बताऊंगा जो उन क्वेश्चंस में यूज़ हुए हैं, और थोड़ा सा उनके अगल बगल जो चीज़ें हैं, यानी उसके अलावा और क्या-क्या पूछा जा सकता है उस टॉपिक से रिलेटेड, वो भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। सो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, ये सारे क्वेश्चंस हैं हमारे सामने, और इन सारे क्वेश्चंस को यार थोड़ा सा मुश्किल है एक ही वीडियो में सभी को सॉल्व करना। तो मैं यहाँ पर आपके लिए दो पार्ट्स लाऊंगा, जहाँ पर हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे फर्स्ट पार्ट में एंड then कुछ क्वेश्चंस करेंगे सेकंड पार्ट्स में। बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस मैंने नहीं लिए हैं, मैंने सिर्फ वही क्वेश्चंस लिए हैं जो बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं। लास्ट फोर टू फाइव ईयर्स के क्वेश्चंस को मैंने देखा, और ठीक है, तो वहीं से मैंने सब कुछ आपको बता दिया ऑलरेडी। सो सीधे क्वेश्चंस पे चलते हैं, हम क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका ये रहा। अ, कुछ क्वेश्चंस में आपको ऑलरेडी यहाँ पर टिक मिलेगा, क्योंकि ये ऑलरेडी जो जैम की सॉरी TIFR की साइट थी वहाँ पर जो ऑफिशियल क्वेश्चंस दिए हुए हैं उन्हीं के साथ आंसर्स भी टिक थे, तो मैं ये एडिट करने का मुझे मौका नहीं मिला। काफ़ी बिजी भी था मैं लास्ट कुछ डेज़ में, इसलिए मैं वीडियो काफ़ी लेट बना रहा हूँ। थंबनेल मेरा चार पाँच दिन पहले बन चुका है, जो आप थंबनेल देखकर इस वीडियो पर आए हैं वो इस वीडियो के रिकॉर्ड होने से चार पाँच दिन पहले बन गया है और वीडियो आज रिकॉर्ड हो रही है। चलिए कोई बात नहीं। You are running up a spiral staircase, the associated angular momentum points in which direction. तो आपसे बोल रहा है कि एक ऐसी सीढ़ी है देखो जो आपसे ऊपर को जा रही है, स्पाइरल सीढ़ी है, ठीक है, ऐसे गोल गोल वाली जो सीढ़ी होती है, उस सीढ़ी से आप ऊपर को जा रहे हो, तो आपसे पूछ रहा है जो आपका एंगुलर मोमेंटम होगा किस डायरेक्शन में पॉइंट कर रहा है, क्या वो ऊपर को होगा या वो नीचे को होगा, कहाँ को उसका एंगुलर मोमेंटम होने वाला है, वो आपसे पूछा है। तो कैसे निकालेंगे देखिए, क्या करना है हमने, एंगुलर मोमेंटम की जो डायरेक्शन होती है क्या होती है, L equals to R cross P होता है, ठीक है, आर क्रॉस पी या आप बोल सकते हो एम आर क्रॉस वी, ठीक। अब ये कैसे आया, ये P equals to M V होता है, ठीक है, P equals to M V होता है, एम कांस्टेंट होता है, बाहर निकल गया, तो ये सारी चीज़ें। बट हमने सिर्फ इतना देखना है कि जो एल होता है, ये एल है, ट्रायंगल सा बन गया, L is the angular momentum, V is the velocity, R is the radius vector, ठीक है। तो अब इसको uh, एक हम एग्जाम्पल से देखते हैं। आंसर तो इसका आपको दिख ही रहा होगा, can not be determined obviously, but कैसे वो मैं आपको बताने वाला हूँ।
तो फॉर एग्जांपल इस सीढ़ी को हम ऊपर से देख रहे हैं ऐसे, ठीक है, हम यहाँ पर खड़े हैं ऊपर कहीं और यहाँ से नीचे को देख रहे हैं, तो हमें सीढ़ी कैसे दिखाई देगी, कुछ ऐसी दिखाई देगी राउंड सी, और तो कुछ नहीं दिखाई देगा, हमें गोल दिखाई देगी बस सीढ़ी ऊपर आती हुई, ठीक है। तो हम क्या बना लेते हैं, इसको एक सर्कल बना लेते हैं, ठीक, हम ऊपर से देख रहे हैं इसको। अब ये इसका सेंटर है। अब मान लो आप इस पॉइंट पे पहुंचे हुए हो, तो आप कैसे चल रहे हो, ऐसे चल रहे हो। ये चीज़ दी नहीं है कि आप क्लॉकवाइज चल रहे हो या एंटी क्लॉकवाइज दी हो। अगर आप देखो ये कैन नॉट बी डिटरमाइंड क्यों है, क्योंकि आपको वी की डायरेक्शन पता ही नहीं है। ये जो वी है ना, इसकी डायरेक्शन ही नहीं पता कि वी आपका इधर को है या वी आपका इधर को है, ये डायरेक्शन नहीं दी हुई। अगर आपसे बोलता कि आप इस सीढ़ी में क्लॉकवाइज घूम रहे हो तो आप निकाल सकते थे, एंटी क्लॉकवाइज बोलता तो भी आप निकाल सकते थे, ठीक है। कैसे देखिए, क्रॉस प्रोडक्ट करना आपको आता होगा, क्या करना होता है, आर क्रॉस वी करना है जैसे, तो ये आर वेक्टर मेरा रहा बाहर की ओर, ठीक है, ये आर वेक्टर होगा ना रेडियस, तो इसको मैं और आगे खींच सकता हूँ वैसे, फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन ये मैं आपको बता दूँ कि ये वेक्टर है तो वेक्टर को मैं आगे पीछे ले जा सकता हूँ, डायरेक्शन उसकी सेम रहनी चाहिए, ठीक है। तो ये रहा मेरा आर वेक्टर एंड ये रहा मेरा वी वेक्टर। तो जब मैं क्रॉस प्रोडक्ट निकालूंगा, आर क्रॉस वी निकालूंगा, तो क्या करना होगा मुझे, आर क्रॉस वी करने में मैं पहले आर की तरफ अपनी फिंगर्स पॉइंट करूंगा, देन क्रॉस जहाँ को है, क्रॉस वी मेरा जहाँ को है उधर को मैं वी कर दूंगा, इनको कर्ल कर दूंगा, थंब मेरा जहाँ को होगा वहाँ को रिजल्टेंट वेक्टर आ जाएगा, यानी वहाँ को एल आ जाएगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल इधर को आ रहा है तो यहाँ को मैं अपने फिंगर्स खुली रखूँगा कुछ इस तरह से, देन वी नीचे की ओर है तो मैं इनको नीचे को कर्ल कर लूँगा, जहाँ को मेरा थंब जाएगा वहाँ को एल की डायरेक्शन हो जाएगी। इस केस में कहाँ को आ रहा है, आउटवर्ड, ठीक है, आउटवर्ड्स आ रहा है, आउटवर्ड्स यानी ऊपर की ओर। अगर आप ध्यान से देखें तो हम ऊपर से इसको देख रहे हैं, ऊपर से देख रहे हैं सीढ़ी को, और नीचे आप ऐसे देखो आर, आर क्रॉस वी करो, ऊपर को आपका थंब आ रहा है, तो आप ऊपर को इसका एंगुलर मोमेंटम होगा, ठीक है, L points upward. Same case आप लो, अगर आप इसमें क्लॉकवाइज घूम रहे हो, ठीक है, मान लो आप ऐसे क्लॉकवाइज जाते हो इसमें, तो इस पॉइंट पर आपकी वेलोसिटी किस डायरेक्शन को है, इधर को है, ये आपका वेलोसिटी वेक्टर है। एट दिस पॉइंट, अलग अलग पॉइंट पे, यहाँ पे हो गए तो यहाँ को हो जाएगा, यहाँ पे हो गया यहाँ को हो जाएगा। तो इस पॉइंट पर आपका वेलोसिटी का जो वेक्टर है वो ऊपर की तरफ है। तो क्या करोगे आप, पहले आर करोगे, आर, आर की तरफ अपनी फिंगर्स रखनी है, क्रॉस वी। अब ऊपर को कैसे घुमाओगे, ऐसा तो नहीं घुमा सकते हो, तो आपको ऐसे उंगली घुमानी पड़ेगी। आर, आर इधर को है, क्रॉस वी करोगे ऊपर की ओर तो थंब आपका कहाँ को चला जाएगा, अंदर की ओर। करके देखिए, आर की तरफ अपनी फिंगर्स पॉइंट कीजिए, पहले खुली रखिए, देन उसके बाद क्रॉस कर दीजिए वी की तरफ, इनको कर्ल कर दीजिए, जहाँ को थंब आएगा वहाँ को रिजल्टेंट वेक्टर। तो इस केस में रिजल्टेंट वेक्टर कहाँ को आ रहा है, आ, ये जा रहा है नीचे की ओर, ठीक है, downwards. So in this case अगर आपकी वेलोसिटी कैसी है, क्लॉकवाइज है, सो दिस जो एल बन जाएगा वो बन जाएगा इनवर्ड। डाउन का मतलब क्या है, इनवर्ड ना, सॉरी इनवर्ड का मतलब क्या है, इनवर्ड मतलब हमारी स्क्रीन से अंदर को, इसका मतलब डाउनवर्ड। क्यों? क्योंकि हमने स्टेयर्स को ऐसे ऊपर से देख रहे हैं। बात समझ आ रही है? तो इसका मतलब अगर आप इस सीढ़ी में क्लॉकवाइज चलते हो तो आपका जो एंगुलर मोमेंटम होगा नीचे की ओर होगा, और एंटी क्लॉकवाइज चलते हो तो आपका एंगुलर मोमेंटम ऊपर की ओर होगा, और ये दिया ही नहीं है आपको, ठीक है, क्योंकि भाई सीढ़ी जरूरी थोड़ा ना ऐसी है, सीढ़ी ऐसी भी तो हो सकती है, तो इसमें तो ऊपर, ऊपर जाने के लिए एंटी क्लॉकवाइज चलना है ना आपको, या तो आपकी सीढ़ी ऐसी होगी या तो आपकी सीढ़ी ऐसी होगी। एक में ऊपर जाने के लिए क्लॉकवाइज चलना है, एक में एंटी क्लॉकवाइज चलना है, और ये आपको दिया ही नहीं है, खाली ऊपर जाना है इतना लिखा है आपको, ठीक है। सो आई होप आपके समझ आ गया है। तो इसलिए हम इससे एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन नहीं बता सकते हैं। This was the first question. Let's move to the next question. नीचे को second. So this is the next question. Which of the following best explains why the refractive index of water changes with temperature? थोड़ा अलग तरीके से पूछा हुआ है। इसका जो सिंपल फॉर्म है, सिंपल क्वेश्चन क्या बन सकता था? इसका सिंपल क्वेश्चन बन सकता था कि आ, क्या बन सकता था? Yes, change in refractive index या change in refractive index with temperature कैसे चेंज होता है, चेंज होता भी है कि नहीं होता है, ठीक है, बढ़ता है घटता है, ये आपसे सिंपल क्वेश्चन हो सकता था। बट यहाँ पर आपको देखो TIFR और जैम में या अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में यही सिर्फ डिफरेंस है कि TIFR में जो क्वेश्चंस होते हैं वो डीप में होते हैं, एकदम अंदर कॉन्सेप्ट में घुस के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और जो एग्जाम्स हैं उसमें इतना डीप नहीं पूछा जाता है, उसमें आपको नॉर्मल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैम का मैं अगर बताऊं तो ये जैम का लेवल हो सकता था आपका, JAM BIOTECH में physics के क्वेश्चन है उसमें ये हो सकता था कि what is the effect of change in temperature in liquid या ऐसा कुछ, ठीक है, इंक्रीजेज डिक्रीजेज या रिमेन्स कांस्टेंट, ऐसा कुछ आपको दिया जा सकता है। बट TIFR में आपसे पूछ रहा है कि अगर चेंज हो रहा है तो क्यों हो रहा है। So due to change in density obviously, क्योंकि सरफेस टेंशन का और भी ऑप्शन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन करने का बेस्ट तरीका होता है कि आप और भी ऑप्शन देखो। So due to surface tension बिल्कुल नहीं, सरफेस टेंशन में चेंज होने का बिल्कुल भी मतलब नहीं कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज हो जाएगा, ठीक है, वो डिपेंड करता है अंदर डेंसिटी कितनी है एंड ऑल। विस्कोसिटी आप कंफ्यूज हो सकते हो विस्कोसिटी और डेंसिटी के अंदर, क्योंकि विस्कोसिटी बढ़ेगी तो आप कह सकते हो कि डेंसिटी में चेंज आएगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। डिपेंड करता है कि आपका जो लिक्विड है वो कैसा है, ठीक है, उसके पार्टिकल्स कैसे हैं उस पर भी डिपेंड करेगी आपकी viscosity, because viscosity is the frictional force between two layers of a liquid. जबकि डेंसिटी है वो ये बताता है कि पार्टिकल्स कितने पास पास हैं, उन पार्टिकल्स का नेचर नहीं बता रहा है कि वो कितना एक दूसरे पर फोर्स लगा रहे हैं। तो उससे विस्कोसिटी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे। Next option due to evaporation, जी नहीं, आप पानी गर्म करोगे ऊपर का पानी उड़ जाएगा भाप बन के, उससे उसकी आ, क्या रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा, जी नहीं, इससे ऐसा तो कोई है नहीं, ठीक है। ये बहुत दूर की बात होगी, जैसे मान लो आप अभी इवेपोरेशन होगा, थोड़ी देर बाद फिर मॉलिक्यूल दूर जाएंगे, फिर उसके बाद डेंसिटी कम होगी, फिर तो ये कुछ बीरबल की खिचड़ी सा हो गया कि यहाँ पर आपकी आग जली हुई है एंड यहाँ पर आपका बर्तन रखा हुआ है, कुछ देर बाद यहाँ पर इवेपोरेशन हो रहा है, फिर कुछ देर बाद इसका टेम्परेचर और ज़्यादा बढ़ेगा, फिर इसकी डेंसिटी कम होगी, तब जाके इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा। तो ये आप ऐसा बाल की खाल खींचोगे तो आंसर आ ही जाएगा, बट, अ, जी नहीं, ये सबसे बेस्ट आपको कौन एक्सप्लेनेशन दे रहा है, चेंज इन डेंसिटी, क्योंकि चेंज इन डेंसिटी से आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे फ़र्क पड़ता है। So this is the answer of second question. Now let's move to the next question. Okay, so next question आपके सामने ही रहा। A charged particle is released from, uh, rest in a region where there is a constant electric field and constant magnetic field. Two fields are parallel to each other. The path of particle is. अभी मैंने यहाँ पर ऐसा पूरा रेड सा कर दिया क्योंकि यहाँ पर भी टिक लगा हुआ था एंड उससे मजाक ख़राब हो जा रहा है। तो सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। आ, कैसे करना है आपने, इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड दोनों दिया हुआ है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है मैग्नेटिक फील्ड, और बोल रहा है कि पार्टिकल रिलीज कर दिया, यानी, आ, या छोड़ देते हैं इसको, ठीक है, यहाँ पर रख देते हैं इसको। अब क्या होगा, इसमें दो फोर्सेस लगेंगे, एक इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से और एक मैग्नेटिक फील्ड की वजह से, दोनों फोर्स लगाते हैं, ठीक है। अब इसकी वजह से जो फोर्स लगता है उसको हम एफ ई बोल देते हैं। कितना लगता है, क्यू इंटू ई, ठीक है। चार्ज इसका जितना भी चार्ज होगा क्यू इंटू जितना इलेक्ट्रिक फील्ड की स्ट्रेंथ है ई, उतना इस पर फोर्स लगता है। मैग्नेटिक फील्ड की वजह से कितना लगता है, Q into V cross B. अब ध्यान देने वाली चीज़ ये है कि यहाँ पर वेलोसिटी वाला टर्म भी आ रहा है, तो मैग्नेटिक फील्ड पे फोर्स, मैग्नेटिक फील्ड की वजह से फोर्स तभी लगेगा जब पार्टिकल्स के पास कुछ वेलोसिटी होगी, यानी जब वेलोसिटी नॉन जीरो होगी। वेलोसिटी जीरो होगी तो ये पूरा फोर्स ही जीरो हो जाएगा। So magnetic force will not work on that particle if it is stationary. तो आगे बढ़ते हैं, दिया गया है आपको कैसा इसका पाथ होगा ये बताना है। तो यहाँ पर छोड़ दिया अगर हमने, तो इस पर पहले फोर्स लगेगा F equals to Q E, किस डायरेक्शन को लगेगा, उसी डायरेक्शन में जहाँ को ई है, ई इधर को है माना हुआ है हमने, कहीं को भी ले सकते हो आप, दोनों को पैरेलल लेना है वैसे भी, ठीक है, इधर को लो पैरेलल लोगे, इधर को लो, दोनों को पैरेलल लेना है। सो कोई भी सेट आप इसमें से कंसिडर कर सकते हो, मैंने ऐसा कुछ बनाया हुआ है। अब क्यू ई लगेगा तो फोर्स जहाँ को लगेगा मोशन भी वहीं को होगा ऑब्वियसली, ठीक है। आ, तो यहाँ को अगर इसका फोकस बिगड़ रहा है, इसका अगर फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है तो मोशन भी इसी डायरेक्शन में होगा, तो वेलोसिटी भी इसी डायरेक्शन में होगी। तो अब इसके पास आ चुकी है वेलोसिटी की, तो क्या इस पर मैग्नेटिक फोर्स लगेगा, let us check. V cross B है, वी क्रॉस बी मतलब V vector cross B vector. अब दो वेक्टर्स के बीच में अगर क्रॉस प्रोडक्ट हो और दोनों पैरेलल हो तो वो जीरो हो जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि V cross B is V B sine theta, ये आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा। So V B sine theta, अब वी बी यहीं को है, बी बी यहीं को है, दोनों के बीच का एंगल जीरो है, दोनों के बीच का एंगल जीरो है, so V B sine theta will be V B sine zero and sine zero is zero, so this force will become zero and hence there is no force due to the magnetic field on this particle. Magnetic field की वजह से इस पार्टिकल पर कोई भी फोर्स नहीं है, तो इसी डायरेक्शन में मूव करता रहेगा, इस पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से फोर्स लगता रहेगा और ये आगे को बढ़ता रहेगा, बढ़ता चला जाएगा जहाँ तक इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। तो इस तरह से ये एक स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है। अब हम इसको मिटा सकते हैं, जी हाँ स्ट्रेट लाइन है। आ, लेकिन इसकी और भी पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, कैसे कैसे मूव कर सकता है, आ, और जो पास दिए हुए आपको सर्कल, हेलिक्स, पैराबोला, ये कब बनेंगे वो भी डिस्कस करते हैं, क्योंकि ये तरीका होता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करने का। क्वेश्चन सॉल्व करो और भी ऑप्शंस देखो कि और क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ बन सकती हैं।
तो सारी चीज़ें मैं बता देता हूँ, सिर्फ ये तीन नहीं और भी क्या क्या हो सकता है तो सब कुछ बताते हैं। सबसे पहली चीज़ आपकी क्या हो सकती है, ये आपका एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, ऊपर पॉजिटिव प्लेट्स मान लो, ये एक नीचे नेगेटिव प्लेट्स, तो इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ ऐसे जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड है और इसके अंदर एक चार्ज मूव कर रहा है, यहाँ पर कोई भी मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, याद रखना। तो सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड में हम चार्ज को मूव करा रहे हैं। तो इन दैट केस इस पर एक फो जो है इलेक्ट्रिक फोर्स काम करेगा और उस फोर्स की वजह से ये चार्ज कुछ ऐसे चला जाएगा, ठीक है, कुछ इस तरह से नीचे को चला जाएगा। और जो पाथ होता है ये जब इसको आप मैथमेटिकली सॉल्व करते हो, आई थिंक ज़रूरत यहाँ पे है नहीं क्योंकि हम सिर्फ पाथ देखना है। तो इस ये कैसा पाथ है, this is a parabolic path, ठीक है। तो यहाँ पर पैराबोला बनता है जब भी इलेक्ट्रिक फील्ड हो और इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर एक चार्ज आए, ठीक है, ध्यान देना ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसके परपेंडिकुलर चार्ज आ रहा है तो पैराबोला बनेगा। इलेक्ट्रिक फील्ड के पैरेलल अगर चार्ज आ जाए, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसके पैरेलल चार्ज आ जाए, सो ऑब्वियसली यहाँ को कोई बॉडी जा रही है, उसको आप पीछे से ऐसे धक्का मारो, सॉरी उसको पीछे से धक्का मारो तो क्या होगा, उसी डायरेक्शन में चलता रहेगा ऑब्वियसली, तो there is no change in the path, so वो स्ट्रेट लाइन हो जाएगी, ठीक है। <clears throat> तो in that case we also get a straight line. But इसके अलावा और क्या बन सकता है और क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड है और मैग्नेटिक फील्ड है, सॉरी सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड है जो कि परपेंडिकुलर है वेलोसिटी के, यानी यहाँ को आपका ये तीन एक्सिस मान लेते हैं, इधर को मैं मान लेता हूँ मैग्नेटिक फील्ड, इधर को मैं मान लेता हूँ वेलोसिटी, ठीक है। ऐसे कुछ पार्टिकल मेरा मूव कर रहा है। सो वी क्रॉस बी अगर हम करेंगे तो वी क्रॉस बी में उसको फोर्स लगेगा और वो कुछ इस तरह से यहाँ पर सर्कुलर पाथ में मूव करेगा, ठीक है। और इस सर्कुलर पाथ को बोलते हैं साइक्लोट्रॉन, साइक्लोट्रॉन या साइक्लिक पाथ। एक और फॉर्मूला आप याद कर सकते हो यहाँ पर, फॉर्मूला है इसके रेडियस का, यानी जो सर्कुलर पाथ है इसका रेडियस कितना होगा, आर इक्वल्स टू होगा M V upon Q B, ठीक है। M V upon Q B, M is the mass of the particle, V is the velocity of that particle, Q is the charge and B is the magnetic field strength, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। ये रेडियस किसका है, इसका है, जो साइक्लिक पाथ पे जिस पे पार्टिकल ट्रेवल कर रहा है। इसके अलावा और क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, ये क्या दिया है, हेलिक्स। हेलिक्स क्या होता है, हेलिक्स होता है ऐसा, ठीक है। अब देखो बॉडी आपकी गोल गोल घूम रही है मान लो एक ही जगह पे, आप उसको धीरे धीरे यहाँ को भी फोर्स लगाने लग जाओ। एक चीज़ मैं आपको समझा दूँ, ऐसे करके मान लो बॉडी मूव कर रही है और उस पर मैं फिर यहाँ से ऐसे आगे को भी पुश कर दूँ तो क्या होगा, जो बॉडी ऐसे ऐसे घूम रही है घूम रही है, मैं आगे को पुश कर दूँ तो घूमते घूमते ऐसे आगे को भी निकल जाएगी वो। समझ आ रही बात? यहाँ पे घूम रही थी, घूमते हुए ऐसे आगे को निकल गई है, इसी पाथ को बोलते हैं हेलिक्स। तो ये आगे को जो जा रही है किसकी वजह से जाएगी, इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से, ठीक है। ड्यू टू मैग्नेटिक फील्ड ये अपनी जगह पे ऐसे घूमेगी, अगर मैं ऊपर को एक इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दूं तो ये ऐसे ऐसे ऊपर को जाने लगेगी, ठीक है, घूमते हुए। तो इसका मतलब यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड भी होगा, यहाँ पर एक मैग्नेटिक फील्ड भी होगा और पार्टिकल के पास एक वेलोसिटी भी होगी, ठीक है। बात समझ आ गई? कुछ नहीं करना है हमने, यही सेम केस है, यही वाला केस है, बट एक इलेक्ट्रिक फील्ड भी हम ऐड कर देंगे, कहाँ को, इसी डायरेक्शन में, ठीक है।
मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल, सेम डायरेक्शन भी अपोजिट, जैसे आप चाहें इधर को भी लगा सकते हो इधर को भी लगा सकते हो, बट जहाँ को फोर्स लगाओगे वहाँ को पार्टिकल चला जाएगा फिर ऐसे घूमता हुआ, ठीक है। So this is known as helix, ठीक है, ये हेलिक्स वाला पाथ है, हेलिकल पाथ इसको बोलते हैं। पैराबोला भी हमने देख लिया, हाँ ठीक है, सारे देख लिए। हाँ, एक और पाथ होता है साइक्लॉइड। अब साइक्लॉइड कब बनता है ये मैं आपको थोड़ा नीचे बता दूं। साइक्लॉइड, साइक्लॉइड कैसा पाथ होता है, ये होता है ऐसा पाथ, ठीक है, मतलब ऐसा ही, ऐसे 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 उछलता कूदता जा रहा है। मतलब ये कब बनेगा, ये तब बनता है जब आपका इलेक्ट्रिक फील्ड हो, मैग्नेटिक फील्ड हो, particle must be at rest, ठीक है। आ, एक साइड को हम मान लेते हैं, यहाँ को मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड, यहाँ को मान लो magnetic field. One particle is at rest, इस पॉइंट पर v इक्वल टू ज़ीरो है, ठीक है, v इक्वल टू ज़ीरो है, तो मैं इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से ऊपर को गया, जैसे ऊपर को जाएगा इसके पास कुछ वेलोसिटी आ जाएगी, और वेलोसिटी आने पर क्या होता है, उसके पास मैग्नेटिक फोर्स आ जाता है, उस पर मैग्नेटिक फील्ड भी फोर्स लगाने लगता है, तो उस मैग्नेटिक फोर्स की वजह से वो सर्कुलर मूव करेगा नीचे की ओर, ऐसे करके गोल। अब लेकिन जब गोल नीचे को आएगा, गोल घूमते हुए ऐसे नीचे को आएगा, तो नीचे को आते टाइम क्या हो रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड तो अभी भी ऊपर को ही है ना। तो जब पार्टिकल इस पॉइंट पे देखो, इस पॉइंट पे देखो, जब पार्टिकल नीचे को आ रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर को ही है अभी भी, तो पार्टिकल नीचे को आ रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से फोर्स ऊपर को लग रहा है, तो दोनों अपोज करेंगे एंड एक पॉइंट ऐसा आएगा जहाँ पर पार्टिकल रुक जाएगा, और वो कौन सा पॉइंट है, ये पॉइंट, यहाँ पर पार्टिकल फिर से रुक गया। अब फिर से जीरो वेलोसिटी होगी, अगेन इस पर इलेक्ट्रिक फील्ड काम करेगा और ये ऊपर को जाने लगेगा, फिर से इसके पास वेलोसिटी आ गई, फिर से वेलोसिटी आ गई, फिर से सर्कुलर मोशन करेगा, फिर से नीचे को आएगा और नीचे को आते टाइम इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर को लगेगा तो अपोज करेगा, फिर से रुक जाएगा। तो इस तरह से ये कंटिन्यू होता रहेगा और ये जो पाथ बन गया ये बन गया एक साइक्लॉइड, ठीक है, this is a cycloid path. Condition क्या है इसकी कि particle must be at rest, ठीक है, इनिशियली एट रेस्ट। तो ये चीज़ है, ऐसे आपके पास सारे के सारे आपने याद रखने हैं, इसको नोट्स बना लो आप, ठीक है, इन सबको नोट कर लो, मतलब इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, voltage measures across a metal bar is plotted at as a function of applied current at two different temperatures, ठीक है। तो इसमें कुछ नहीं करना है आपने, आपको इतना पता होना चाहिए कि रेजिस्टेंस जो होता है, रेजिस्टेंस वर्सेस टेम्परेचर आपको पता होना चाहिए किसी भी मेटल के बारे में। तो क्या होता है, आपका कॉन्सेप्ट भी मैं आपको बताता हूँ क्योंकि टिफर में आपको डीप में पता होना चाहिए। आपके मेटल के अंदर बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो कि घूमते रहते हैं। जब आप इनको हीट दोगे, टेम्परेचर बढ़ाओगे, तो इनके पास एनर्जी आ जाएगी। जब भी आप किसी पार्टिकल में, किसी बॉडी में आप एनर्जी देते हो, सो उसके जो पार्टिकल्स होते हैं, कॉन्स्टेंट पार्टिकल्स, उनके पास काइनेटिक एनर्जी आती है, काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी तो और तेज़ मूव करने लगेंगे, ठीक है। और जो फ्री पार्टिकल्स हैं ये और तेज़ मूव करेंगे, फ्री इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा तेज़ मूव करेंगे तो करंट को अपोज करेंगे, ठीक है। जो रैंडम मोशन कर रहे हैं, रैंडम मोशन बढ़ जाएगा, रैंडम मोशन बढ़ जाएगा तो जो तमीज़ से करंट जा रहा है वो नहीं जा पाएगा, वो रुक जाएगा, ठीक है। जितना ज़्यादा, भाई देखो ना, आपको एक ए पॉइंट से बी पॉइंट पे जाना है, बीच में कोई भी भीड़ भड़ाका नहीं है तो आप आराम से जा सकते हो। अब बीच में बहुत सारे लोग इधर उधर ऐसे ऐसे जिग जैग भाग रहे हैं, तो आपको कितनी मुश्किल होगी इधर से उधर जाने में, वही तो रेजिस्टेंस है। तो यहाँ पर रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, तो टेम्परेचर बढ़ने पर रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। यहाँ पर आप कैसे चेक करोगे रेजिस्टेंस क्या होता है, V upon I, V equals to I R, Ohm's law. तो यहाँ से आप चेक कर सकते हो वी अपॉन आई बोले तो वी है वाई एक्सिस में, आई है एक्स एक्सिस में, this is Y by X and this is this slope. तो जिसका स्लोप ज़्यादा उसका रेजिस्टेंस भी ज़्यादा। ओके, तो स्लोप किसका ज़्यादा है, स्लोप ये ज़्यादा है, टी वन का स्लोप ज़्यादा है, टी टू का स्लोप कम है, तो टी वन टेम्परेचर भी ज़्यादा हो गया टी टू से, ठीक है। So T one is greater than T two. बात समझ आ गई, क्योंकि जिसका स्लोप ज़्यादा ना, स्लोप ज़्यादा मतलब रेजिस्टेंस ज़्यादा, रेजिस्टेंस ज़्यादा मतलब उसका टेम्परेचर ज़्यादा, क्योंकि रेजिस्टेंस टेम्परेचर के साथ बढ़ता है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, in a certain process 1.5 into ten power five joules of heat is added to the ideal gas. इसमें कैलकुलेशन है सिर्फ, ठीक है। और ये फर्स्ट लॉ का क्वेश्चन है, del Q equals to D U plus P D V. Pressure आपका कांस्टेंट है, आपने निकालना क्या है। आ, देखो हुआ क्या है इसमें, इतनी हीट ऐड हुई है, ठीक है, 1.5 ten power five joule head, heat add हुई है एक आइडियल गैस के अंदर। इसमें कितनी डेल क्यू हीट डाली हमने, तो इसकी इंटरनल एनर्जी डी यू से बढ़ जाती है, ठीक है। और इसमें वर्क डन कितने का हो जाता है, पी डी वी का वर्क डन हो जाता है, यानी इसका वॉल्यूम डी वी से बढ़ जाता है, प्रेशर सेम रहेगा और डी वी से इसका वॉल्यूम बढ़ जाएगा। तो वही आपने करना है, इसमें इंटरनल एनर्जी की वैल्यू आपने निकालनी है, ठीक है। इंटरनल एनर्जी की वैल्यू कैसे निकालोगे, इस इक्वेशन को यूज़ कर दो। पी आपको गिवन है, डी वी आपको गिवन है, डेल क्यू आपको गिवन है, so D U equals to क्या हो जाएगा, del Q minus P D V. और एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, थर्मोडाइनमिक्स के बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं फर्स्ट लॉ से एंड, uh, जितना भी थर्मोडाइनमिक्स है वहाँ से। तो ये आपका जैम में इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं था, बट यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उसके अलावा सिंपल हार्मोनिक मोशन यहाँ पर इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्लासिकल मैकेनिक्स से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में भी हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे, सो सब्सक्राइब करके रखना चैनल को, बेल आइकन दबा के रखना ताकि नोटिफिकेशन आ जाए सबसे पहले आपको। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, सॉरी इसी क्वेश्चन के बारे में। इसको सॉल्व कैसे करना है आपके समझ आ गया। डी क्यू की वैल्यू रखो, डेल क्यू की वैल्यू रखो, पी की वैल्यू रखो एंड डी वी की वैल्यू रखो। डी वी यानी चेंज इन वॉल्यूम, वो आपको गिवन है एंड मेरा फोकस बिगड़ गया है। डी यू आपको गिवन है, डी यू आपको निकालना है। Del Q is one point five into ten power five minus P आपको गिवन है two point zero into ten power five minus sorry into D V, D V आपको गिवन है ये seven point one minus six point three. अब इसको सॉल्व करेंगे, आपके पास कुछ वैल्यू आएगी, आ, कुछ में दिया है इंक्रीज, कुछ में दिया है डिक्रीज। कैसे पता चलेगा इंक्रीज या डिक्रीज? ऑब्वियसली नेगेटिव है तो डिक्रीज, पॉजिटिव है तो इंक्रीज, ठीक है भाई। चेंज पॉजिटिव होता है इसका मतलब क्या हुआ, मान लो कोई वैल्यू दस थी बारह हो गई, तो चेंज कितने का आया, ट्वेल्व माइनस टेन यानी प्लस टू, यानी इंक्रीज होगी। कोई दस थी आठ होगी, कितना चेंज आया, eight minus ten minus two, क्या हुआ, डिक्रीज हो गया ना। सो जब भी चेंज माइनस आएगा there is there is a decrease and जब भी चेंज पॉजिटिव आएगा देयर इज एन इंक्रीज। तो इंक्रीज आया तो मतलब पॉजिटिव आया, इसका मतलब इंक्रीज हो गया, और इसका जो आप सॉल्व करोगे तो आंसर इतना आ जाएगा, ठीक है। यूनिट्स का ध्यान देना जरा, ठीक है, यूनिट सब सेम ही है, ठीक ही है, कोई दिक्कत नहीं है। इसको सॉल्व करेंगे, you will get your answer. Now move to the next question, which is which of the following quantities is invariant under Lorentz transformation. Lorentz transformation क्या होता है? जब भी आप, अ, कोई रिलेटिविटी का क्वेश्चन है, रिलेटिविटी शायद आपके जैम के सिलेबस में नहीं था, तो इसलिए आपके TIFR में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि सिलेबस आप देखोगे कुछ नहीं दिया है सिलेबस में। सिलेबस में कुछ ऐसा लिखा हुआ है कि, अ, all the topics of no graduation और एमएससी एंट्रेंस लेवल, ऐसा कुछ मतलब लिखा हुआ है कि एमएससी एंट्रेंस लेवल के सारे टॉपिक्स आपके सिलेबस में, ये नहीं बताया कौन से टॉपिक है। तो इसलिए आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसमें, TIFR में खासकर। वैसे हर एक एग्जाम में ज़रूरी है, but specially in TIFR। Invariant under Lorentz transformation का मतलब क्या होता है? लॉरेंस ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब होता है, अ, जैसे x dash equals to x minus v t into gamma, this is known as the Lorentz transformation. Lorentz transformation का मतलब होता है कि अगर कोई body, if a body moves with a speed, uh, with a relative speed, ठीक है, रिलेटिव स्पीड का मतलब होता है speed comparable to speed of light, ठीक है, यानी जैसे पॉइंट फाइव सी से कोई बॉडी मूव कर रही है, ठीक है, अब सी की वैल्यू क्या होती है, three into ten power eight metre per second, velocity of light, इसकी आधी स्पीड से भी कोई मूव करे so we can say that yes this is a relative speed. आधी स्पीड भी बहुत ज़्यादा है, one point five into ten power eight metre per second, कम है क्या स्पीड? तीन लाख मीटर पर सेकेंड ये होता है, तीन लाख का कितना हो गया, पंद्रह लाख हो गया, पंद्रह लाख मीटर एक सेकंड में कोई बॉडी मूव करे, कम वेलोसिटी थोड़ा ना हो। So this known as the relative velocity, point eight c हो सकता है, पॉइंट नाइन सी हो सकता है, अलग अलग वैल्यूज आपकी होती है। तो कोई बॉडी जब इतनी वेलोसिटी से मूव करता है, करती है, तो उसमें क्या चेंज आता है, उसमें मास में, लेंथ में, कई सारी चीज़ों में चेंज आता है। तो लॉरेंज इनवेरिएंट का मतलब ये होता है कि कौन सी क्वांटिटी में चेंज नहीं आता है ड्यूरिंग दिस मोशन। ऐसी क्वांटिटी जिसमें रिलेटिव मोशन के दौरान कोई चेंज ना आए, that is known as a relative, sorry that is known as a Lorentz invariant और इनवेरिएंट अंडर लॉरेंज ट्रांसफॉर्मेशन। तो इसका सही आंसर है चार्ज है। चार्ज डेंसिटी चेंज हो जाती है क्योंकि वॉल्यूम चेंज होता है, ठीक है। डेंसिटी क्या होती है, डेंसिटी मतलब charge per unit volume. Charge तो कांस्टेंट रहेगा बट वॉल्यूम चेंज हो जाता है, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज़ का, क्योंकि लेंथ, जैसे फॉर एग्जांपल ये आपके पास कोई क्यूब है, इस क्यूब को मैं इस डायरेक्शन में मूव कराता हूँ बहुत तेज़ वेलोसिटी से, तो हमें ये ऐसा कुछ पिचका हुआ सा दिखेगा, ठीक है, पिचकू सा। तो ये ओरिजिनल है और ये हमको दिखेगा ऐसा जब ये वी वेलोसिटी से मूव करेगा। और वी क्या है, that is a relative velocity, light की स्पीड से कंपेरेबल वेलोसिटी है, तो उसमें पिचक जाएगा, यानी इसका वॉल्यूम कम हो गया। बट अंदर जो चार्ज है, चार्ज तो इसमें सेम ही रहा, ठीक है। मान लो चार क्यू थे, वो चार क्यू चेंज नहीं होंगे, अभी भी चार क्यू ही हैं, बट वो थोड़ा नज़दीक आ जाएंगे क्योंकि अब मान लो ये डेंसिटी कम थी, अब डेंसिटी ज़्यादा हो गई है, तो चार्ज डेंसिटी चेंज होती है। ऐसी और भी क्वान्टिटीज होती हैं, करंट चेंज होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज होता है। यहाँ पर तो चार्ज सही आंसर है, बट आपको और भी चीज़ें पता होनी चाहिए कौन कौन सी क्वान्टिटीज लॉरेंज इनवेरिएंट है, कौन कौन सी है आपके पास। चार्ज, पहली चीज़ जो यहाँ पे सही आंसर है। उसके अलावा speed of light, speed of light is a Lorentz invariant, और ये किसी भी फ्रेम में कभी भी चेंज नहीं होती है, कितनी भी वेलोसिटी से लाइट मूव करे वो कांस्टेंट ही रहेगी। और उसके अलावा मास, नॉर्मल मास नहीं, मास ऑफ बॉडीज़ नहीं, मास ऑफ एलिमेंट्री पार्टिकल्स, ठीक है, क्योंकि मास बढ़ जाता है जब आप रिलेटिव वेलोसिटी से मूव करो, आप बहुत तेज़ मूव करोगे so you will feel greater mass, आप फील नहीं करोगे, मतलब others will feel that the mass of that moving body is increased by a factor, okay, factor gamma, elementary particles. So mass of elementary particles is also Lorentz, uh, Lorentz invariant. So remember these quantities, charge, speed of light and mass of elementary particles. These are some Lorentz invariant. Uh, so let's move to the next question. Lorentz invariant क्या होता है समझ आ गया होगा आपके, जो क्वांटिटी रिलेटिव वेलोसिटी से मूव करने पर चेंज नहीं होती है। Next question is a wire has resistance 12 ohms, it is bent in two ends. तो एक वायर था, 12 ओम इसका रेजिस्टेंस था, इसको हमने बेंड किया तो एक पूरा ऐसे बना दिया। तो पूछ रहा है आपसे कि दो पॉइंट्स के बीच का रेजिस्टेंस कितना होगा, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि जब भी कोई वायर होता है, कोई बॉडी होती है, तो वो लेंथ पे डिपेंड करता है उसका रेजिस्टेंस, ठीक है। पढ़ा होगा आपने रो एल अपॉन ए, सो ये लेंथ पे डिपेंड करता है। अब आपने क्या किया, जो टोटल 12 मीटर्स था ना, उस 12 मीटर्स को आपने 6 मीटर्स और 6 मीटर्स के दो पार्ट्स में ब्रेक कर दिया, समझ रहे हो। दो पॉइंट्स के बीच आपने रेजिस्टेंस निकालना है, एक पॉइंट को ए मान लो, एक को बी मान लो। आपने पूरा वायर था, वायर को ऐसे गोल घुमा दिया है, तो किसी दो पॉइंट्स के बीच में आपने रेजिस्टेंस निकालना है, इसके और इसके डायमीटर। क्वेश्चन पढ़ो ना ध्यान से। रेजिस्टेंस 12 ओम का एक वायर था, उसको आपने पूरा बेंड कर दिया। बेंड करने के बाद resistance between the two points on any diameter, diameter डालो, डायमीटर डालो तो इसके दो पॉइंट्स के बीच, ये है मेरा रिंग, इसके बीच में अगर मैं एक डायमीटर डालता हूँ तो डायमीटर का एक पॉइंट ये होगा, एक पॉइंट ये होगा, और ये कितने इक्वल पार्ट्स में, दो इक्वल पार्ट्स में इसको डिवाइड करेगा, तो सिक्स मीटर का, सिक्स मीटर का सरकमफेरेंस इस साइड होगा, सिक्स मीटर का सरकमफेरेंस इस साइड होगा, ठीक है। सिक्स मीटर इस साइड, सिक्स मीटर इस साइड, यानी वन बाई टू इस साइड चला गया, वन बाई टू इस साइड चला गया, तो रेजिस्टेंस भी वन बाई टू हो जाएगा। टोटल ट्वेल्व था, ओ सॉरी सॉरी ट्वेल्व मीटर नहीं है, ठीक है, मतलब अगर कुछ एक्स है, एक्स मीटर का ये वायर था तो एक्स बाई टू इधर चला गया है एंड एक्स बाई टू इधर चला गया है, तो रेजिस्टेंस के साथ भी कुछ ऐसे ही होगा। टोटल ट्वेल्व ओम था, ट्वेल्व का सिक्स ओम एक साइड चला गया, सिक्स ओम एक साइड चला गया है, तो जब आप इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालोगे six into six upon six plus six, formula होता है, आपने पढ़ा होगा, क्योंकि दोनों पैरेलल है ना, ये देखो ऐसा कुछ समझ सकते हो आप इसको, ऐसी तो है भी कुछ बात समझ आ रही है, ऐसा ही तो कुछ है। सो, इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा आपका answer. So three ohms is the correct answer for this question. So I hope समझ आ गया होगा आपके। ध्यान देना कि ये लेंथ में ब्रेक हो जाता है, ऐसे आपको स्क्वायर में भी चेंज कर देता है कभी कि एक फलाना वायर दिया है उसको एक स्क्वायर में चेंज कर दिया, बताओ रेजिस्टेंस वगैरह, ठीक है।
इन दोनों पॉइंट्स के बीच में रेजिस्टेंस बताओ। अब क्या होगा, मान लो ट्वेल्व ओम का पूरा वायर था, इसको आपने इस तरह से तोड़ दिया, अब क्या हो जाएगा, फोर इक्वल पार्ट्स में ब्रेक हो गया, स्क्वायर में ब्रेक हुआ है ना, तो स्क्वायर में क्या हो जाएगा, लेंथ जितने रेशियो में लेंथ ब्रेक हुआ है उतने रेशियो में रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाएगा। सो थ्री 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 कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया टोटल, यस। थ्री ओम इधर, थ्री ओम इधर, थ्री ओम इधर, थ्री ओम इधर। अब देखो ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, आपसे पूछा है रेजिस्टेंस निकालो, ये दो सीरीज़ में हो जाएंगे, ये और ये, एंड ये दो सीरीज़ में हो जाएंगे, ठीक है, वही सेम केस बन जाएगा, इसका भी आंसर थ्री आ जाएगा, ठीक है। ये दोनों सीरीज़ में, ये दोनों सीरीज़ में, देन ये दोनों अगेन पैरेलल में, तो ऐसा आप सॉल्व कर सकते हो इसको, ठीक है। तो कहाँ पर आपको दिया है अबाउट अराउंड अ डायगोनल बोला है तो ऐसे करोगे। अगर आपको बोल दिया कि ऐसे निकालो, मान लो स्क्वायर में ब्रेक करो, फिर इन दोनों पॉइंट्स के बीच में निकालो ए और बी, तो आपका केस अलग बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपने क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है एंड देन सॉल्व करना है उसको। सो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। और ये पूछ रहा है आपसे, एक ऑब्जेक्ट है सेवेंटी के जीज का, एक स्टेशनरी एयर बैग है, ठीक है, ऐसा कुछ एयर बैग है, यहाँ कोई हिट करता है, ठीक है, सेवेंटी के जी का, और कितनी वेलोसिटी है, ट्वेंटी फाइव मीटर्स पर सेकेंड की वेलोसिटी है जब ये टकरा रहा है at that point of impact, ठीक है, वहाँ पर इसकी वेलोसिटी 25 मीटर्स पर सेकेंड है टकराते टाइम। टकराने के बाद आफ्टर point two five seconds, zero point two five seconds पर ये एयर बैग ऐसे पिचक जाता है और ये पार्टिकल पूरा रुक जाता है, ठीक है। ऐसा मान सकते हैं कि गाड़ी चल रही है, गाड़ी में गाड़ी आगे ठुकी, बंदा ऐसा टकराया, पॉइंट टू फाइव सेकेंड के अंदर बंदा पिचक, सॉरी एयर बैग पिचक गया, बंदा रुक गया, बच गया, ठीक है, जान बची उसकी। तो ऐसा कुछ है, सत्तर किलो का सर टकरा, सत्तर किलो का सर नहीं टकराएगा वैसे, पर ठीक है, सत्तर के जी की एक बॉडी है एयर बैग पे, जो भी है टेस्टिंग वगैरह जो भी हो रही है, बट ठीक है। हमने क्या करना है इस पर, average force on object during this interval is most nearly, average force निकालना है, कैसे निकालोगे, सबसे पहले तो इसका एक्सेलरेशन यानी रिटार्डेशन हम निकालेंगे, ठीक है, क्योंकि रिटार्ड हो रही है बॉडी, एक्सेलरेट नहीं हो रही है। रिटार्डेशन निकालेंगे, रिटार्डेशन बोले तो नेगेटिव एक्सेलरेशन, तो सिंपल वही चीज़ है, एक्सेलरेशन ही निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, using the equation of motion. कौन सी लगेगी, v equals to U plus A T लगा लेते हैं। टाइम है अपने पास, फाइनल वेलोसिटी है कितनी है, जीरो है, ठीक है, क्योंकि लास्ट में बॉडी रुक जा रही है, दिया हुआ है ना। After point two five seconds the object has come to a stop and the air bag has deflated. So ये फ्लैट हो चुका है, आदमी नहीं एयर बैग, ठीक है, और, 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 और आदमी जो है या बॉडी जो है सेवेंटी के जी की वो रुक चुकी है। सो फाइनल वेलोसिटी जीरो और इनिशियल वेलोसिटी वाज 25 मीटर्स पर सेकेंड। आपने निकालना है फोर्स। अब फोर्स क्या होता है, F equals to M A होता है। सो अगर हम एक्सेलरेशन निकाल दें तो फोर्स भी निकाल सकते हैं, बात समझ आ गई, ठीक है। फोर्स ऑन ऑब्जेक्ट निकालना है, अब इससे कंफ्यूज मत होना कि ये फोर्स तो आदमी लगाएगा, F equals to M A, seventy K G का आदमी है, इंटू उसका एक्सेलरेशन करेंगे तो आदमी एयरबैग पे कितना फोर्स लगाएगा वो निकलेगा। भाई उतना ही फोर्स एयरबैग भी तो आदमी पर लगाएगा। ये ऑब्जेक्ट जो है, मैं इसको आदमी बोल रहा हूँ, अब आदमी कहाँ से आया मत सोचना। ये जो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट अगर F equals to M A force लगा रहा है इस एयरबैग पर, sorry for the background noise noise guys, so इस एयरबैग पर अगर एफ फोर्स लग रहा है तो ये भी तो इस पर एफ फोर्स लगाएगा ना, third law of motion, action reaction. तो इसीलिए हम एक फोर्स निकालेंगे, दूसरा अपने को मिल जाएगा। तो हमें निकालना है कि एयरबैग इस पर कितना फोर्स लगाएगा ऑब्जेक्ट पे। तो क्या करना है, एक्सेलरेशन निकाल देते हैं। एक ए टी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, A T equals to V minus U, इसका मतलब V is zero minus U is twenty five metres per second. Unit ध्यान में रखना सबकी, मीटर्स है, मीटर पर सेकेंड है, सेकेंड्स है, के जी है, सो सारी एम के एस में ही है। सो ऑल राइट, सब कुछ एकदम बढ़िया है, कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है। So this is minus twenty five metres per second. तो अब ए निकालते हैं यहाँ से, minus twenty five by zero point two five, time कितना दिया है, zero point two five seconds. So ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, सॉल्व करेंगे तो हंड्रेड आ जाएगा, minus hundred metre per second square, यानी हंड्रेड पर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर की जो एक्सेलरेशन है उससे स्पीड कम हो रही है, इतना रिटार्डेशन दिया हुआ है। सो रिटार्डेशन मिल गया, एफ निकाल दो, फोर्स कितना हो जाएगा, M into A, M into A मतलब मास कितना है, seventy into hundred, seventy into hundred मतलब seven thousand, so seven thousand newton is the correct answer, B option. बात समझ आ गई। तो कितना फोर्स लगाया वो निकालना था हमने, हमने बॉडी का एक्सेलरेशन निकाला, उस एक्सेलरेशन से मास को, मास को मल्टीप्लाई किया एंड फोर्स निकल गया, ठीक है। तो बस आसान सा क्वेश्चन था। याद रखना क्लासिकल मैकेनिक्स से काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। आ, आपका एंगुलर मोमेंटम, ठीक है, आपके इक्वेशन ऑफ मोशन, आपका लीनियर मोमेंटम, और जितने भी आपके टॉपिक्स हैं, कोलिजन, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है सारे के सारे, ठीक है। Conservation of energy, conservation of momentum, collision के अंदर ही आ गए वैसे दोनों, ठीक है। तो ध्यान रखना इन चीज़ों का, काफ़ी ज़्यादा बार पूछे गए हैं, क्योंकि मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैं लास्ट ईयर के कुछ क्वेश्चन पेपर्स देख लिए हैं अच्छे से, उनके मैंने टॉपिक सारे लिख लिए हैं कौन कौन से पूछे जा रहे हैं। Next question is inside a uniform charge solid sphere of radius r, the radius at the distance r from the center, electric field is proportional to. Sorry guys अगर आपने हेडफोन लगाया मैं, मैं काफ़ी जोर से चिल्ला गया, बट बात करते हैं इसके बारे में। सॉलिड स्फेयर है, सॉलिड स्फेयर के अंदर, इससे अंदर आपने बताना है कि इलेक्ट्रिक फील्ड और डिस्टेंस के बीच में क्या रिलेशन होता है। तो आपने कुछ नहीं करना है इसमें, सिर्फ एक दो ग्राफ याद रखने हैं। ग्राफ कैसे, कुछ ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड का मैं आपको ग्राफ बता रहा हूँ। So if you have a solid sphere and if you have a hollow sphere, तो इसके अलावा पोटेंशियल वगैरह के भी ग्राफ होते हैं, वो आप गूगल सर्च वगैरह करके देख सकते हो, बट अभी जितना हमें क्वेश्चन में पूछा वो उतना ही हम करेंगे। हम्म, तो हॉलो स्फेयर मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा जाएगा। तो uniformly charge solid sphere distance from the centre, ठीक है। इनसाइड आपका क्या होता है ग्राफ में आपको बता दूँ, ऐसा होता है, देन ऐसा होता है। एक्सप्लेन भी करता हूँ मैं इसको भी, ये हो गया, ये है आपका इलेक्ट्रिक फील्ड, ये है आपका distance R, distance R electric field. अब ये क्या बता रहा है, किसी सॉलिड स्फेयर में डिस्टेंस के साथ कितना चेंज होता है इलेक्ट्रिक फील्ड में, ये आपको ये ग्राफ बता रहा है। समझने के लिए मैं इसको और अच्छे समझने के लिए ऊपर एक स्फेयर भी बना लेता हूँ, ठीक है। ये स्फेयर है, ये इसका सेंटर है, थोड़ा आगे पीछे हो गया बट आप मैनेज कर लेना। ये इसका रेडियस है आर। तो इसका मतलब क्या हुआ कि सेंटर से लेकर आर रेडियस तक जाने में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कैसा चेंज हो रहा है, कैसा वेरी हो रहा है, लीनियरली। ये जो स्ट्रेट लाइन है इसका मतलब होता है लीनियर चेंज। लीनियर चेंज मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। देखो अगर आर आपका वन है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी वन है, आर टू है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी टू है, आर थ्री है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी थ्री है। इसका मतलब electric field is directly proportional to R. So inside a solid sphere E is directly proportional to R. Inside a solid sphere this is directly proportional to R. तो सी आपके पास सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। Electric field is proportional to R. But अगर आपसे ऑन द सरफेस पूछता है, ऑन द सरफेस क्या हो जाएगा, ये कांस्टेंट होता है, ठीक है। ये देखो एक मैक्सिमम वैल्यू है, ये है आर। आर का मतलब है रेडियस। तो जैसे ही आप रेडियस पे पहुंच जाओगे यानी सरफेस पे पहुंच जाओगे तो पीक वैल्यू पे पहुंच जाओगे, मैक्सिमम वैल्यू पे पहुंच जाओगे ई मैक्स। उसके बाद आप फिर डाउनफॉल हो जाएगा, जैसे जैसे आप दूर जाते रहोगे वैसे वैसे कम होता रहेगा, ठीक है। कैसे कम होता है, क्यू बाई आर स्क्वायर, मतलब के क्यू बाई आर स्क्वायर होता है इलेक्ट्रिक फील्ड। तो इसका मतलब E is inversely proportional to R square. तो आउटवर्ड्स अगर आपसे पूछता, आउटसाइड, आउटसाइड पूछता तो वन अपॉन आर स्क्वायर सही आंसर हो जाता, ठीक है। और पोटेंशियल का क्या होता, पोटेंशियल का वन अपॉन आर हो जाता। सो इलेक्ट्रिक फील्ड आउटसाइड का one upon R square, inside का आर, वन अपॉन आर नहीं आर सिर्फ, ठीक है। तो याद रखना। और हॉलो स्फेयर हो तो हॉलो स्फेयर में पूरा अंदर, कहाँ से, सेंटर से लेके ये सरफेस तक पूरा का पूरा कांस्टेंट होता है। देखो एक वैल्यू है वही चली आ रही है, जितना सरफेस है उतना ही पूरा अंदर भी है। एंड देन सरफेस से बाहर निकलते रहोगे तो ये भी कम होता जाएगा वन अपॉन आर स्क्वायर, ठीक है। Inversely proportional to R square and constant. And यहाँ पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर, यहाँ पर कांस्टेंट, यहाँ पर फिर inversely proportional to R square. तो ये ग्राफ आपने याद रखना है बस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए हम और क्वेश्चन बाकी बाद में करेंगे। दो क्वेश्चन और कर लेते हैं। इफेक्टिव कैपेसिटेंस आपने बताना है, सिंपल सा क्वेश्चन है, ये दोनों सीरीज में है। एंड देन उसके बाद हम रिजल्टेंट निकालेंगे यहाँ पर और फिर ये दोनों पैरेलल में आ जाएंगे, ऐड कर देंगे, सिंपल आंसर आ जाएगा। बिल्कुल उल्टा होता है रेजिस्टेंस का। तो इन दोनों का जो यहाँ पर से क्या बनेगा, ऐसा कुछ बनेगा, ठीक है। इस इन दोनों का हम रिजल्टेंट निकालेंगे तो उनसे एक कैपेसिटेंस से बनेगा और ये कितना है, फोर माइक्रोफैराड है। तो टेन और फाइव अगर दो कैपेसिटेंस कैपेसिटर्स पैरेलल सॉरी सीरीज में हो तो सीरीज में क्या हो जाते हैं, C one C two upon C one plus C two.
रेजिस्टेंस में क्या होता है, रेजिस्टेंस में अगर पैरेलल में हो तो R one R two upon R one plus R two होता है, बट कैपेसिटेंस में सीरीज में हो तो ऐसा होता है, और कैपेसिटेंस पैरेलल में हो तो simple C one plus C two हो जाता है, याद रखना है इसको। सो ये क्या हो जाएगा, ten into five upon ten plus five क्या हो जाएगा, fifty upon, fifteen, fifty upon fifteen मतलब three point three three, three point three three हो गया, तो ये हो जाएगा three point three three microfarad. एक थ्री पॉइंट थ्री थ्री है, एक फोर है, दोनों पैरेलल में है। पैरेलल में है तो क्या होता है बोला मैंने, सिंपली ऐड हो जाते हैं। तो टोटल रेजिस्टेंस निकल कर आएगा कितना निकल, कैपेसिटेंस निकल कर आएगा कितना निकल कर आएगा, three point three three plus four, seven point three three microfarad. तो मतलब ये जो पूरा का पूरा सर्किट है ये पूरा का पूरा seven point three three microfarad का है, तो ये और इक्विवेलेंट है, ठीक है। सो करेक्ट आंसर है seven point three three microfarad. Hope you have got the answer. Next question देखिए, आसान सा क्वेश्चन है। Consider simple pendulum consisting of a light rod of length L. एक पेंडुलम आपको गिवन है, पाइवटेड एट वन एंड, यहाँ पर पाइवट किया हुआ है, मास एम है इसका और इसका एम्पलीट्यूड है ए। एम्पलीट्यूड मतलब जितनी ये मैक्स डायरेक्शन ट्रेवल करता है, डिस्टेंस सॉरी। तो ये इसका एम्पलीट्यूड है। अब आपसे बोल रहा है, ठीक है, यहाँ पर ये मैक्सिमम जा सकता है, यहाँ पर ये माइनस ए हो गया, प्लस ए हो गया एम्पलीट्यूड्स। तो आपसे पूछ रहा है कि which of the following statement most accurate. Time period depends on M L and A, depends on L A but not on M. तो आपको पूछ रहा है कि इसमें जो टाइम पीरियड है वो किस चीज़ पे डिपेंड करता है, किस पे नहीं करता है। एक और चीज़ का ध्यान रखना है यहाँ पर, क्वेश्चन थोड़ा ध्यान से पढ़ना है, वही मैं बोल रहा हूँ, टिफर में डीप में पूछे जाते हैं। Swinging with an amplitude which may be large. अब जो हम नॉर्मल जो कैलकुलेशन करते हैं वो क्या करते हैं, शॉर्ट क्या बोलते हैं उसको, स्मॉल ऑसिलेशन, ठीक है, स्मॉल ऑसिलेशंस पे करते हैं कि आपका पेंडुलम इतना इतना घूम रहा है बस, बट यहाँ पर आपके लार्ज भी हो सकते हैं, बहुत बड़े बड़े ऑसिलेशंस भी हो सकते हैं। तो इन दैट केस आपने आंसर बताना है। तो स्मॉल ऑसिलेशन और लार्ज ऑसिलेशन में फ़र्क इतना ही है कि स्मॉल ऑसिलेशन ऑसिलेशंस में हम <clears throat> ठीक है कुछ एजम्पशंस मानते हैं। तो आपने ध्यान रखना है यहाँ पर कि अगर यहाँ पर ये चीज़ नहीं दी होती विच मे बी लार्ज, ठीक है, इन जनरल हम क्या मानते हैं, स्मॉल ऑसिलेशंस मानते हैं। तो इन दैट केस जो आपके पास टाइम पीरियड होता है उसका फॉर्मूला होता है, ठीक है, two pi under root L upon G, ठीक है, ये होता है आपका टाइम पीरियड। तो याद रखना है इस फॉर्मूले को, two pi root L by G is the time period of any pendulum, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या पता चलता है कि जो time period depends on L, क्योंकि देखो ना आप एल चेंज करोगे तो ऑब्वियसली फॉर्मूले में एल है तो ये चेंज होगा, सिर्फ एल पे डिपेंड कर रहा है। क्या यहाँ पर एम है? नहीं है। क्या यहाँ पर और क्या है, क्या यहाँ पर ए है? कहीं पर नहीं है। तो ना ही ये एम पे डिपेंड कर रहा है ना ही ए पर। किस पे डिपेंड कर रहा है? एम पर और ए पर नहीं कर रहा है, एल पर कर रहा है। Depends on L not M और ए, नॉट एम और A. This is this a correct answer? जी नहीं, B is not the correct answer. ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो होता है इस केस में हम एक एजम्पशन लेके चलते हैं स्मॉल ऑसिलेशन का, ठीक है। स्मॉल ऑसिलेशन यानी ये जो थीटा है यहाँ पर, ये जो थीटा है दिस इज टू स्मॉल, ठीक है, theta is too small. Theta too small का मतलब होता है कि sine theta equal to theta, ये एजम्पशन लेके हम चलते हैं यहाँ पर। बट इन लार्ज ऑसिलेशन ये एजम्पशन काम नहीं आएगा क्योंकि साइन 90 कभी भी 90 नहीं होता है, लार्ज ऑसिलेशन की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। स्मॉल का मतलब होता है ज़ीरो या उसके आसपास, थोड़ा बहुत ऐसे ऐसे मूव कर लिया पेंडुलम, बट 90 डिग्री तक अगर जा रहा है तो sine 90 you can not write 90 obviously, ठीक है। तो in that case this is not the correct answer. आपको लार्ज ऑसिलेशन अगर दिया हुआ है विच मे बी लार्ज बोल रहा है, so in that case this also depends on A, ठीक है, ये एम्पलीट्यूड पर भी डिपेंड करता है कितना ऊपर आपका जा रहा है, बट अगेन मास पर फिर भी डिपेंड नहीं करता है। सो याद रखना इन एनी केस, भले ही आपका स्मॉल ऑसिलेशन हो लार्ज ऑसिलेशन हो, जो टाइम पीरियड है that does not depend on M, ये डिपेंड करता है एल और ए पर। एल और ए पर भी कब, ए पर करता है लार्ज ऑसिलेशन के केस में एंड एल पर करता है दोनों केस में, ठीक है। तो if small oscillation, small oscillation में मैं लिख देता हूँ ये एल पे डिपेंड करता है, एम और ए पे डिपेंड नहीं करता है। And in large oscillation, large oscillation पर ये एल पे डिपेंड करता है एंड ए पे डिपेंड करता है, बट एम पे अभी भी डिपेंड नहीं करता है। सो एम पे डिपेंड नहीं करता है, याद रखना, ठीक है, कोई भी पेंडुलम का टाइम पीरियड। तो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस TIFR के, जो फर्स्ट पार्ट था उसमें हमने कुछ सॉल्व किए। इसके बाद हम और भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। वीडियो को आपका एंड तक देखने के लिए thank you so much. And उसके अलावा लाइक नहीं किया अभी तक तो लाइक कर दो यार, TIFR का एग्जाम आने वाला है तो जल्दी से इस वीडियो को शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ, और भी वीडियोस लेकर हम आपके सामने आएंगे। तो नई वीडियोस आते रहेंगे चैनल पे और उसके आपको नोटिफिकेशन आ जाए उसके लिए चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा दोगे तो आपको नोटिफिकेशन भी आ जाएंगे हर एक वीडियो के। कमेंट करके बताओ वीडियो कैसी लगी और कौन-कौन सी वीडियोज़ आप देखना चाहेंगे वो भी ज़रूर बताओ। और भी ऐसी इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगी। Thank you so much for watching, see you guys in next video. तब तक के लिए bye bye, take care and have a good day.